जी अस्सलाम वालेकुम। जो अगला हमारा वर्ड है वो है Classy. अब ये Classy हम यूज़ भी बहुत करते हैं, बड़े आराम से हम यूज़ करते हैं, चाहे हम उर्दू बोलते हो, अंग्रेज़ी बोलते हो। Classy वर्ड जो है बहुत सारी चीज़ों की एक बड़ी ख़ास किस्म की beauty को डिस्क्राइब करने के लिए हम यूज़ करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये वर्ड जो है थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक भी है। इसका मतलब देखते हैं, ऑफ हाई क्लास, रैंक और grade, stylish, admirably smart, elegant. अब Classy के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं। एक तो ये कि हाई क्लास का है, इसको तो आप अलहदा रखें ना, इस पे बाद में बात करेंगे कि ग्रेड या रैंक या क्लास का ऊंचा होना, उसकी वजह से जो खूबसूरती है उसको आप Classy कहते हैं। लेकिन इसी को स्टाइलिश भी कह रहा है, इसी को एडमायरेबली स्मार्ट भी कह रहा है कि बहुत अच्छे तरीके से क्रिस्प, स्मार्ट और नाजुक यानी एलिगेंट भी कह रहा है। लेकिन जो ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक पार्ट है ना, वो इसका ये है कि हाई क्लास, हाई रैंक या हाई ग्रेड का होना। आपको पता है कि पूरी दुनिया में जो सोशल जस्टिस की और सारी चीज़ों की मूवमेंट्स चल रही हैं, उसमें एक चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा है कि जस्ट because किसी के पास पैसा है, इसका मतलब ये नहीं कि वो बेहतर है। सिर्फ इसलिए कि कोई पैसे वाले घर में पैदा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसका टेस्ट, उसकी बातें, उसका पॉइंट ऑफ व्यू बेहतर है। तो समझे एक लिहाज से क्लास डिस्टिंक्शंस भी जो है ना, उसमें अब लोग इतना बिलीव नहीं करते। क्लास की बात करना, जो कहते हैं कि जो माशरे में पैसे की बेस पे ऊपर नीचे जो कहना चाहिए डिवीजन बनी हुई है, उसके बारे में बात करने से पहले आजकल लोग बहुत सोचते हैं। इनफैक्ट अगर किसी के पास ज़्यादा पैसा है तो सिविलाइज माशरों में वो कभी भी अपना पैसा शो नहीं करता। वजह यही है कि पैसे और चीज़ें जमा जो करते हैं, यानी पोजेशंस जिसके पास ज़्यादा होंगी, उससे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा जो है वो बदमज़गी पाई जाती है। तो इसलिए आमतौर पे Classy वर्ड यूज़ करना जो है ना किसी beauty के किसी एलिमेंट को डिस्क्राइब करने के लिए, वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है। लेकिन अगर इसको हम एनालाइज करें, समझने की कोशिश करें कि आखिर क्यों कुछ चीज़ों को हम Classy कहते हैं, तो उसके पीछे जो वजूहात है वो बिल्कुल दुरुस्त है। मिसाल के तौर पे अब मैं आपको ये कहती हूँ कि ठीक है, मैंने अगर कहीं कह दिया कि Classy, इसकी मुझे तस्वीरें निकाल के दो, तो तरह तरह की चीज़ें आ रही हैं। देखिए Classy में ये भी आ रहा है कि बड़ा ही elegant interior, exotic type interior है और बड़ी नाइसली ड्रेस्ड अप खातून है। अब इसकी मुझे क्लास की समझ नहीं आ रही। अब इसको भी मैं कहूँगी कि हाँ चलो इसको Classy वो इसलिए कह रहा है क्योंकि ये बड़ा शीक, बड़ा कहना चाहिए हाई फैशन, नहीं ये हाई फैशन तो नहीं है, लेकिन समझे कि जो स्लाइटली जो ज़रा बेटर क्लास होती है, जिसमें जिसके पास पैसा होता है, जो कि नखरे भी देख सकते हैं, जो beauty सिर्फ beauty के लिए या नज़ाकत के लिए चीज़ें खरीद सकते हैं कि ज़रूरतें उनकी पूरी हो जाती हैं बड़े आराम से, और जो बाद में वो अटेंशन पे करते हैं वो ज़रूरतों से ऊपर की चीज़ों के ऊपर करते हैं। मसलन लेस पहनना या इस तरह के ड्रेस पहनना, वो आपकी ज़रूरत नहीं है, ये सतर ढांकने के लिए नहीं है कपड़े, ये उससे ऊपर की चीज़ के हैं beauty के लिए, स्टाइल के लिए। तो समझे कि जब कोई ऐसी क्लास, ऐसे लोगों के टेस्ट या फैशन के बारे में बात की जाए जिनकी बेसिक ज़रूरियात जो है ना वो पूरी हो चुकी हैं, और अब जिन चीज़ों के ऊपर वो पैसे लगा रहे हैं वो सिर्फ खूबसूरती या एस्थेटिक स्टेटमेंट बनाने के लिए लगा रहे हैं, तो समझें कि उस किस्म की beauty को जब आप अप्रिशिएट करते हैं, यानी किसी भी खातून या मर्द के की पर्सनालिटी में जो आपको चीज़ खूबसूरत लगी है, अगर उसका ताल्लुक इस चीज़ से है कि ज़्यादा पैसे किस पे लगाए जा सकते हैं या ज़्यादा महंगी वो चीज़ें जो आम लोग नहीं करते, उन चीज़ों के इस्तेमाल की वजह से जो स्टाइल या खूबसूरती आती है, तो आमतौर पे उसको आप Classy कहते हो। अब Classy कार्स को भी आप कहेंगे कि ज़रूरी नहीं है कि नई कार होना ज़रूरी है, लेकिन पुरानी कार्स भी ऐसी जो कि ऐसे मॉडल की गाड़ियाँ या ऐसी मेक की गाड़ियाँ जो कि हैंडमेड हैं या बहुत महंगी हैं या बहुत वैल्यूबल हैं, तो उसकी अगर आपके पास पुरानी कार भी होगी तो आप उसको भी Classy कहते हैं। Classy का मतलब नया नहीं है। इसी तरह अब इसमें भी देखें ना, अब ये पुराने स्टाइल की है, ये नई नहीं है, लेकिन इसको आप एक अपने Classy होने का एक एलिमेंट अगर इसमें करार दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि कोई ऐसी चीज़ है कि जो समझें कि जिसका ताल्लुक डायरेक्टली शायद पैसे से भी नहीं है। और यही असल में Classy टाइप की beauty को समझने का एक कहना चाहिए एलिमेंट है। जो भी नाइसली ड्रेस्ड अप होगा आप उसको भी Classy कहेंगे। अब मेरे हिसाब से जो Classy की डेफिनेशन है वो, अब देखिए इन सब का पैसे से, beauty से, स्टाइल से, ग्लैमर से बहुत ताल्लुक है, लेकिन Classy की एक और भी चीज़ है। चलिए मिसाल के तौर पे ये तस्वीर के बारे में बात करते हैं। आम तौर पे उन चीज़ों को Classy कहा जाता है जिसमें मतलब जिसमें ऐसी अशिया यूज़ होती हैं जिनका ताल्लुक क्विक मनी से नहीं है, कि जैसे किसी के पास नया नया पैसा आया होगा तो वो बड़ी चमकदार शाइनी गोल्डन टाइप चीज़ें करेगा, और ये इस चीज़ की निशानी होती है जिसको आप कहते हैं नौ दौलतिया है, कि इसके पास नया नया पैसा है। आपको क्यों नौ दौलतिया लोग बुरे लगते हैं? इसलिए कि उनके पास पैसा तो आ जाता है, लेकिन वो जो एक तहजीब और जो education है, सचमुच की चीज़ों को, सचमुच के craft को, सचमुच की मेहनत को, सचमुच की कहना चाहिए स्ट्रगल को अप्रिशिएट करने की जो तालीम है, जो कि उन लोगों में होती है जिनके पास पुराना पैसा होता है, वो नए पैसे वालों में नहीं होती। तो इसलिए आम तौर पे नए पैसे के जो फैशन होते हैं उसको आप Classy नहीं कहते, क्योंकि उसमें education की और अवेयरनेस की कमी होती है। जबकि इस तस्वीर में वो Classy की डेफिनेशन बहुत अच्छी है, क्योंकि इसमें ना कपड़ों का स्टाइल नया है, ना गाड़ी नई है, ना कोई आर्किटेक्चर नया है, लेकिन इसमें इस तस्वीर में ये ज़रूर शो होता है कि जिस फैब्रिक से ये ड्रेस बना हुआ है, इस बंदी को ये पता है कि उस फैब्रिक की असल वैल्यू क्या है। वो दूसरों के बताए हुए क्विक सॉल्यूशंस पे नहीं जाती। जो कट्स हैं और जो चीज़ है, उस जो पुराने स्टाइल को पसंद करने वाले लोग हैं वो इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि उनको ये समझ आ जाती है या हो जाती है कि जो चीज़ें कहना चाहिए कि बहुत नाइसली डिज़ाइंड होती हैं वो एजलेस होती हैं, वो कभी भी पुरानी नहीं होती। इस तरह यही बात इस गाड़ी के बारे में भी आप कह सकते हो कि ठीक है, अब इस वो ज़्यादा फ्यूल पे रन करती होगी, बहुत सारी जो सस्ती चीज़ें जो टेक्नोलॉजी की वजह से आ गई हैं वो इस गाड़ी में नहीं होंगी, लेकिन इसकी मेक, इसका सॉलिड होना, इसके इंजन की स्ट्रेंथ होना, वो एक बड़ी अचीवमेंट थी अपने ज़माने में। तो समझिए कि उस ज़माने की अचीवमेंट को अगर आज भी आप अचीवमेंट मानते हैं और उसको वैल्यू करते हैं और अपने करंट कहना चाहिए लाइफ के अंदर भी आपने पुरानी चीज़ रखी हुई, तो उसका मतलब है कि असल में आपको इस चीज़ की समझ है कि जो चीज़ अच्छी है बहुत ख़ास किस्म की डेवलपमेंट या मेहनत या क्राफ्ट्समैनशिप की वजह से वो हमेशा के लिए अच्छी है। आप किसी और के कहने पे किसी अच्छी चीज़ को पुराना कह के उसको साइड पे नहीं करते। तो समझे कि ये Classy होने की एक काइंड ऑफ निशानी भी है और ये कहना चाहिए कि डेफिनेशन भी ऐसे ही बनती है। अब जहाँ भी आप देखेंगे, जैसे मिसाल के तौर पे इसको Classy अगर कहेंगे तो इसलिए कह रहे हैं कि नए टाइप के कपड़े नहीं हैं इसके, लेकिन अपने अपने पीरियड के जो बेहतरीन फैब्रिक, बेहतरीन कट, बेहतरीन जो चीज़ है वो इस बंदे ने पहनी हुई है कि ये आजकल के ज़माने से फैशनेबल, आजकल के स्टैंडर्ड से फैशनेबल नहीं लग रहा होगा, लेकिन ये Classy इसलिए लग रहा है क्योंकि उसने अपने जूतों का जो बेहतरीन नमूना है, बेहतरीन तरीके से पॉलिश किया हुआ, सब चीज़ों के बेस्ट बेस्ट चीज़ें, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी दौर से हो, उन सब चीज़ों को इसने पहना हुआ है। इसका मतलब है कि ये बंदा असल चीज़ की असल वैल्यू को पहचानता भी है, अप्रिशिएट भी करता है और उसको सामने भी रखता है। तो इस वजह से आप इस तरह की ड्रेसिंग, इस तरह की चीज़ को Classy कहेंगे। आप इसको भी Classy कह रहे हैं। अब इसको Classy क्यों कह रहे हैं? हालांकि नया कुछ नहीं है इसमें, हालांकि इन चीज़ों में नया कुछ नहीं है, सब चीज़ें एंटीक टाइप हैं, पुरानी टाइप हैं, यूज्ड टाइप हैं, कोई कुछ नया नहीं है। लेकिन ये भी उसी चीज़ की निशानी है कि जब आपके पास पैसा आता है, वो 2-3 जनरेशन्स में रहता है, तो पैसे के साथ आमतौर पे आपकी education भी बेहतर होती है। जब आपकी education बेहतर होगी तो आपको अच्छी तरह पता होगा कि क्या चीज़ टेम्प्रेरी है, क्या चीज़ परमानेंट है, किस चीज़ में किस लेवल की साइंटिफिक डिस्कवरी या टेक्निक का पॉलिश करना, या समझे कि टेस्ट का बेहतर होना किस चीज़ में समझे कि सबसे ज़्यादा शामिल है। तो फिर आप अपनी उस education की बेस पे अपना एक टेस्ट डेवलप करते हैं और आप हर, जिसको कहते हैं ना, एरे गहरे को फॉलो नहीं करते, आप उन चीज़ों को फॉलो करते हो जो कि ओवर the years, जो कि काफ़ी सालों तक, काफ़ी सदियों तक अपना लोहा मनवा चुकी होती हैं। देखिए, जो भी चीज़ का गुड design है, कोई भी अगर इस कुर्सी का गुड design है, जो कि मैं समझती हूँ कि बहुत ही अच्छा design है, तो ये कभी पुराना नहीं होता। वो इसलिए कि अगर ये ज़रूरत पूरी करता रहता है 50 साल तक, 100 साल तक, 200 साल तक, 400 साल तक, क्योंकि आपकी बॉडी एक ही जैसी रहनी है, आपका मौसम एक ही जैसा रहना है, आपके पास मटेरियल काफ़ी हद तक सिमिलर रहेंगे, लोकल रहेंगे, तो उसके मुताबिक अगर कोई design अच्छा है तो वो बहुत लंबे अरसे तक लोगों की ज़रूरत पूरी करता है। तो ऐसे design की बहुत वैल्यू होती है। तो मैं समझती हूँ कि इस टेबल की, इस कुर्सी की बहुत ज़्यादा वैल्यू है और जो भी इंसान अपने interior में इस तरह की चीज़ें चुन चुन के रखेगा, उसके टेस्ट को, उसके गुड टेस्ट को आप Classy टेस्ट कहेंगे, क्योंकि आप ये बता सकते हैं कि ये टेस्ट 2 दिन में नहीं आया, इस टेस्ट के आने में 50 साल लगे। तो समझे कि ये डेफिनेशन है Classy की। Thank you.